आज हम लोग फिंगर्प्रिंट सेंसर की मदद से फिंगर्प्रिंट को रेजिस्टर करना सिखेंगे इसके लिए एक फिंगर्प्रिंट सेंसर एक अर्डिनो उनो एक 16 x 2 LC डिस्प्ले उसका कनेक्टर एक बजर एक लेडी कुछ पूछ बटन और एक RTC मॉड्यूल एक ब्रेड़ बोर्ड और कुछ जंपर वाइस की जरुरत होगी तो चलिए इससे बनाते हैं आए-प्रिंग्डर्या झाल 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 जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा कनेक्शन्स जो है वो कंप्लीट हो गया है अब हम लोग इसके अंदर कोड अप्लोट करेंगे कि आब झाल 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 हमारा कोट जो है वो अपलोड हो गया है अब हम लोग इसमें फिंगरपिंट रेजिस्टर करेंगे जैसे कि देख सकते है यह सिस्टेम स्टार्ट हो गया है अब हम लोग इसका रेजिस्टर वाला बटन को प्रेस करेंगे उसके बाद हम लोग ओके का बटन प्रेस करेंगे इसके बाद हम लोग जो है वो फिंगर उसके उपर रखेंगे और फिर यह दूसरी बार फिर से अब य जैसे ही मैं इसमें फिर से रखता हूँ तभी यह दिखा रहा है यह रेजिस्टर फिंगर प्रिंट है और यहाँ पर सिंगनल दे रहा है ऐसे ही मैं बाकी फिंगर प्रिंट को भी इसमें रेजिस्टर कर सकता हूँ आप भी चाहे तो यह कर सकते हैं बना के हुआ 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 है हुआ हुआ है